तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है स्के टेक्निकल कलासेस में तो चलिए दोस्तों आज बात करने वाले हैं अंडर्गराउंड केबल यानि की भूमिगत केबल के सभी एंसीक्यू को देखने का परियास करेंगी इस वीडियो के माध्यम से तो आप लोग वीडियो में इन तक दरूरूरू बने रहेगा साथी साथ आप लोग के लिए बहुत हेलफुल होने बाला है चाहिए आप लोग कोई भी टेक्निकल गौर्ण्ट इग्जाम का त्यारी कर र सब्सक्राइं नहीं करते हैं तो वहाँ पर दूस्तर यारत याई कि उसका प्रयोग नहीं किया जाता है तो राइट एंस्टर नहीं पहला और आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट को चंट पर आज का अगला प्रसंद यह हुआ है कि केवल का इंटर सीथ ग्रेडिंग परदान करता है और केवल का यानिकी इंटर सीथ ग्रेडिंग क्या परदान करता है प्रदान प्रदान करता है न्यां कि इंटर सिथ घ्रेडिंग जो परदान करता है यानि कि समान विभूपरवन्ताय प्रदान करता है जो की ऊप्सन इसका चाहिए // क्या सभी हो जाएगा सी सभी हो जाएगा आगे बरते नेक्ट कोश्चन से आज का अगला प्रसंट पर बात करते हैं आज का अगला प्रसंट दिया है कोश्चन में का रहा है उच्छ वोल्टेज केवल में इंसुलेशन के लिए आमतर पर परियों की जाने वाली समागरी है किस सब्सक्राइब लिएatar को किया था कि आप पर जो आप्शन बी में दिया है क्राट्ट राध कि यूद आगा है अगला प्रस्ट प्रसंद दिया हुआ है किस पर होता है चालक के और यानिकि कोड पर होता है और प्रमेगत कोड देबाब बहुत होता क्या होता है नितरफ्शन ऑपसंट एक रहा है चालक के कि और कि यहां एकुंके दिया हुआ है टिक पर इन पर संद दिया हुआ एक केबल के चालक का आकार निर्वर करता है ठीक है क्या भाई यानि कि चालक का आकार का रहाओ भी यानि कि अगर चालक की आकार कि अगर बात किया जाये ठीक है तो यह किस पर डिपेंड करता है तो चालक का अकार दुस्ट्रेन कि यह जो डिपेंड करता है ठीक है वह दहारा पर डिपेंड करता है किस पर यान कि कुछ अलग पर तो इस पर डिपेंड नहीं करता ना भोल्टेज पर डिपेंड करेंगा न शक्ति पर डिपेंड करता है जो रहती है थी केबल जो होता है उसके बार में बताना है तो दुस्ते होता है वोटेज पर प्रेंगे में जो दिया हुआ है कर पर्ति करियात्मक सकती तो इस पावर पर डिपैंट नहीं होता ना कि सकती गुना कभ़े ठावर यानिकी भूलता पर यह मोटाई निर्भर करता है जो कि option c में दिया है भोलता राइट अंसर की बात किया जाए तो option इसका c सही होने वाला है क्या सही होने वाला है ठीक है आगे बरते next questions पे आज का अगला प्रसंद दिया हुआ है questions में कह रहा है non-number questions दिया है केवलो में अवेशन धारा ठीक है यानि कि केवलो में अवेशन धारा जो होता है वह आगे होता है पीछे होता है कैसे होता है वह बताना है ठीक है तो केवलो में अवेशन धारा जो होता है भोल्टेज से 90 डिगरी आगे रहता है ठीक है यानि कि भोल्टेज से 90 डिगरी आगे झाल में लंग द्यूर भी सब्धत से बुद्वार्प आगए तो जो आगे में पीछे नहीं रहता है यह सरा सर ञलत दिया हुआ है सिरे क्रिशिक वह सब्सक्राइब द्योलिक काविट ने ट्रंने के लिए такого करने के लिए एक समान बीत्रन पराप्त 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 करने के लिए तो यह में दिया है राइट अंसर की बात किया जाए तो यह सही हो जाएगा जबकि बी में का रहा है यांत्रिक चोट की बिरूद एक केबल की सुरक्षा करते है यांत्रिक चोट से करता है यांत्रिक चोट से सुरक्षा परदन करता है तो राइट अंसर की बात की सब्सक्राइब साथ किया जए अगे केवल को Wy में डिजइन कि या इंगीत करता है Fin इंगीत करता है ठीक है यह पहल इंगीत करता है दोस्तों ले इंगीत करता है आपको जो केबल होता है या जो चालक होता है यानि कि जो चालक पदार्थ होता है चाहे ऐलमुनियम हो या कॉपर हो उसमें XLPE रोधक प्लेट जो होता है ठीक है फ्लेट आर्म्ड पीवीसी सीथेड का होता है किसका होता है पीवीसी यानि कि सीथेड का होता है पीवीसी सीथेड का हो ाइसने नहीं होता है आप पहले अप्सक्तम गलत दिया हुा है ठीक है दूसरा और hops छाल तो व्हां यह लि Nicki परियोग को नहीं करते हैं ठीक है only for Halo का परियोग किया जाता है जो कि option स्ताम्डा का फरियोग किया जाता है ठीक है जो कि आगला प्रसंदी आगला प्रसंद तीन कोड़ा है तीन कोड में कर रहा है ठीक थी कोर में कर रहा है और तरी और नितल का कलर जो होता और दोस्तों काला भी रहता है जबकि आर्थिंग के अगर बात किया जाए तो रडड होता है तुम्हानद रखिएगा नके अगला प्रसन पर चलते हैं आज का अगला प्रसंद दिया है को सब्सक्राइब का रहा है कि फीडर में किस से की पीडर में होता है किसे मुक्त होता है नीए कि जो कम होता है किसे होता है यह नहीं होता है किसे होता यह में करा पर कि उसके बाद सीकुल से तो ग्रांडिंग होता है इससे मुक्त होता है जैए तो पर्तिरुद हो जाएगा आर मुक्त होते हैं तो राइट एंसर जो होगा इसका सी सही हो जाए क्योंकि नहीं इसमें जो है जो मुक्त वाला पूछ रहा है ठीक है अगला प्रसनाच का दिया हुआ है को चन्स में कह रहा है केवल छोड़ों को एक उपकरन से जोड़ने के लिए किया जाता है या केवल की रक्षा भी करता है और तनाव मुक्त रखता है ठीक है तो यह यह जो मैनली वर्क जो है दोस्तों यह ठीक है तनाव मुक्त का मतलब क्या है लचीला होना ठीक है तो केवल गिलेंड होता है क्या होता है केवल गिलेंड होता है आप्सन किसमें दिया है केवल गिलेंड तो आप्सन ए में का रहा है लग्स तो लग्स का यह मैन भूमी का नहीं है यह केवल गिलेंड का भूमी का है जो की क QS में कह रहा है तो राय टैनल जो होगा इसका भी सही होने वहला है ठीक है अगे वरतने प्रहूंस कोशन पर आज का अगला प्रसंदिया है को चंट में कह रहा है बिदुत तारो और केबलो में इस्तमाल किये जाने वाले समभाहन समागरी है किसमें का रहा है तारो और केबलो में तारो और केबलो में जो समभाहन समागरी है वो क्या है भाई देखे दोस्तों क्या का रहा है समभाहन समागरी का रहा है और समभाहन समागरी कि अगर बात किय लोहा का ज़्यादा होता है चुल ठीराओं संस्य वाला भी सही हो जाये क्योंकि वी में जो दिया हुआ है काफ़ दिया हुआ है और पर आगे लिए को सब्सक्राइ Ottawa असका अफंस मुक्य लाव होता है कवर Aa केवल का जो मुख्य लाब जोता ही है उस्तम परभाव को बनाए रख सकता है ठीक है उस्तम ठीक है परभाव को परभाव को जो है यानि कि बनाए रखता है ठीक है उस्तम परभाव को बनाए रखता है ठीक है उस्तम परभाव को बनाए रखता है ऑप्शन किसमें दिया हुआ आगे बरते next questions में आज का अगला प्रसंद दिया है कि केवल में इंटरसीद का उपयोग डैस के लिए किया जाता है ठीक है इंटरसीद का परियोग हम क्यों करते हैं तो यानि कि इंटरसीद का जो परियोग मैनली रूप से किया जाता है यानि कि तनाव के लिए करते हैं किसके लिए करते हैं उचित तनाव के लिए करते हैं तनाव के लिए करते हैं उचित तनाव के लिए करते हैं उचित तनाव के लिए तो सबसे अचान विधी के अगर बात किया जाए तो पर्तियक्ष गराई भी दिया ओप्शन किस में दिया हुआ है अप्शन ए में दिया है राइट एंसर की बात किया जाए तो इसका सही होने बाला है मैं आसा करता हुआ आप लोग सब्सक्राइब करें